हेलो फ्रेंड्स, priyaarkitchen में आप सभी लोगों को बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज देखिए मैं लेकर आई हूँ एक halwa recipe लेकर, नारियल हलवा। तो देख सकते हैं देखने में कितना सुंदर लग रहा है, खाने में उतना ही टेस्टी है और बनाने में बहुत ही इजी है। कम टाइम और कम ingredients के साथ जो है इसे हलवा बन के रेडी हो जाता है। आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, जो बनाने में बहुत ईजी है और खाने में बहुत ही टेस्टी है। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं, देखते हैं इसे हमने कैसे बनाया है। तो हलवा बनाने के लिए सबसे पहले ऑब्वियसली नारियल लगेगा। तो इधर देख सकते हैं हमने जो एक कप नारियल लिए हैं, ये ताज़ा नारियल है, इसे हमने अच्छे से ग्रेट कर लिया है। तो ये नारियल है। इधर देखिए वन थर्ड कप हमने लिए हैं दूध है और हाफ कप लिए हैं चीनी। चीनी अपना क्वांटिटी के हिसाब से ले सकते हैं। और यहाँ पे कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, थोड़ा बहुत को हमने जो है छोटा-छोटा करके काट लिया है और दो तीन आमंड बादाम को लंबा पीसेस में कट कर लिया है। तो इसे गार्निशिंग के लिए रखेंगे। तो देख सकते हैं इतना इंग्रेडिएंट से जो है हमारा हलवा बन के रेडी हो जाएगा। तो सबसे पहले इधर जो नया कढ़ाई था, हमने बोले थे कि नया कढ़ाई में खा मतलब कुछ मीठा चीज़ ना बनाए तो ऐसा हो नहीं सकता है। तो सबसे पहले मैं इसमें हलवा बना रही हूँ। देख सकते हैं कढ़ाई गर्म हो गया था, इसमें हम दो चम्मच देसी घी दिए हैं। घी जैसे मेल्ट हो गया था, हम इसमें जो नारियल को ग्रेट करके रखे थे नारियल को डाल दिए हैं। नारियल को डाल के जो है इसे हम अच्छे से घी के साथ भून लेंगे। ये ताज़ा नारियल है, आप चाहे तो जो डेसिकेटेड ना कोकोनट आते हैं उससे भी इसे बना सकते हैं, लेकिन ताज़ा नारियल का टेस्ट ही कुछ अलग होता है। तो इसे देख सकते हैं हमने जो है घी के साथ अच्छे से भून ले रही हूँ और धीरे-धीरे नारियल का कलर जो है ब्राउन कलर आ रहे हैं, देख सकते हैं। आप चाहे तो नारियल को एकदम सफ़ेद भी रख सकते हैं, लेकिन मुझे ब्राउन कलर थोड़ा पसंद है, इसलिए मैं इसे ब्राउन कर रही हूँ। तो देख सकते हैं नारियल का पूरी तरह से कलर जो है चेंज हो गया है, तो ये एकदम ब्राउन कलर हो गया है। इसी टाइम हम इसमें जो दूध रखे थे दूध को भी इसमें डाल देंगे। ये जो हलवा है बहुत ही कम ingredients के साथ और कम टाइम के अंदर बन जाता है, लेकिन खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। फ्रेंड्स लोग, आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। तो दूध डालने के बाद जो है इसे हम चीनी भी डाल देंगे। चीनी डाल के अब इसे मिक्स कर लेंगे और इस मिक्स करने के बाद जो है इसे उबाल आने के लिए देना है। जैसे ही उबाल आ जाएगा गैस का फ्लेम को हम लो टू मीडियम पे कर देंगे। करके जो है इसे हम लगातार चलाते रहेंगे। इस टाइम बिल्कुल छोड़ना नहीं है, नहीं तो तले में चिपक जाने का डर रहता है। और ये हलवा जो है बहुत ही कम टाइम के अंदर बन के रेडी हो जाता है। पाँच मिनट के अंदर ही जो है हलवा बन के रेडी हो जाता है। तो देख सकते हैं ये जो है धीरे धीरे गाढ़ा होने लगा है। इसमें हमने कुछ भी इस्तेमाल नहीं किया, लेकिन फिर भी देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो रहा है और धीरे धीरे ये गाढ़ा होते जा रहा है। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स अभी जो एकदम गाढ़ा हो गया है। तो अभी इस टाइम हम क्या करेंगे, जो ड्राई फ्रूट्स को काट के रखे थे उसे भी इसमें डाल देंगे। डाल के इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और लगातार चलाते रहेंगे।
यहाँ पे हमने जो है काजू, किशमिश और आमंड बादाम को छोटा-छोटा काट के इस्तेमाल किए हैं। आप चाहे तो अपना मनपसंद ड्राई फ्रूट्स यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं।
तो देखिए इसका जो थे मतलब कंसिस्टेंसी है धीरे धीरे गाढ़ा होने लगा है।
तो मेरे halwa recipe आप लोगों को कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगर पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल में अगर नया है तो प्लीज़ फ्रेंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट कीजिएगा और साइड में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि नया वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। और फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी शेयर करना मत भूलिएगा। और इस तरह से आप लोग एक बार नारियल का हलवा ज़रूर ट्राई कीजिए जो खाने में बहुत ही टेस्टी है। तो आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ट्राई करके हमें कमेंट करना ना भूलिए। तो देख सकते हैं आप लोगों से बातें करते करते हलवा जो है एकदम गाढ़ा हो गया है। तो लास्ट में इसमें हम एक चम्मच घी डालेंगे। लास्ट में घी डालने से क्या होता है, घी का जो फ्लेवर आता है वो बहुत ही अच्छा लगता है। लास्ट में एक चम्मच घी डाल के इसको अच्छे से मिक्स करेंगे तो हमारा हलवा जो है एकदम बन के रेडी है। इस सबसे लास्ट में हम इसमें डालेंगे वन चौथाई चम्मच से भी थोड़ा सा जो है इलायची का पाउडर। इलायची का फ्लेवर जो है इसमें बहुत ही अच्छा लगेगा। तो इलायची पाउडर देने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और हमारा हलवा जो है बन के एकदम रेडी है। इसका कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, एकदम गाढ़ा हो गया है। ये जितना ठंडा होगा उतना भी गाढ़ा हो जाएगा। तो गैस का फ्लेम को हम बंद कर देंगे और इसे जो है एक सर्विंग बाउल में निकाल लेंगे।
तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, इसे हमने जो है एक बाउल में निकाल लिया है। तो कैसा लगा मेरे halwa recipe मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, जो बनाने में बहुत ही ईजी है। कम टाइम कम ingredients के साथ ये नारियल का हलवा बन के रेडी है। तो ऊपर से हमने जो है आमन बादाम को जो रखे थे उसे गार्निशिंग कर दिया है। देखने में कितना सुंदर लग रहा है।
तो हमारा जो हलवा है एकदम बन के रेडी है। कैसा लगा आप लोग बताइएगा ज़रूर। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं अगला कोई इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and thank you.